हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी लोगों का Doubtnut लाइव में। मैं vipin singh एक बार फिर से आपके सामने और नीट की जो हमारी क्लास चल रही है, खास करके 2023 बैच जो हम टारगेट कर रहे हैं, उसमें हम पहला चैप्टर ही स्टार्ट किए थे। थोड़ा लंबा हो गया मैं मानता हूँ, लेक्चर नंबर तेरह तक ख़त्म हो जाना चाहिए था। वैसे 10 से 11 लेक्चर मैंने उम्मीद की थी, लेकिन दो लेक्चर और बढ़ गए हैं। तो लेक्चर नंबर तेरह है जिसमें हम मूलभूत गणित में वेक्टर पढ़ रहे हैं, अभी सदिश गणित को पढ़ रहे हैं। सदिश गणित को ही हम थोड़ा सा बचा हुआ जो सदिश गणित का पार्ट है उसको हम कंप्लीट करेंगे इस लेक्चर में। ओके, तो आइए देखते हैं कि इस लेक्चर में क्या पढ़ना है। तो जैसे कि मैंने बताया सदिश गणित पढ़ रहे हैं, तो हमने अदिश गुणनफल सीख लिया था, सदिशों का अदिश गुणनफल हमने सीख लिया है, सदिशों का सदिश गुणनफल हमें सीखना है। ठीक है, सदिशों का सदिश गुणनफल पढ़ना है हमें। ठीक है, तो ये टॉपिक है जिसको हमें समझना है और इसका हमें फिजिकल मीनिंग भी समझनी है, इसकी इसकी फिजिकल मीनिंग समझनी है और इसके साथ साथ इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस भी हमें डिस्कस करने हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी हम साथ साथ डिस्कस करेंगे। तो ये तीन स्टेप है जिसको हमें करना है। पहले हमें गुणनफल सीख लेना है, इसके बाद हम कुछ इसकी मीनिंग बताएंगे। मैं आपको बताऊंगा कि फिजिक्स में इसका यूज़ एक्चुअली क्या है। एक तरह से हम वो समझने की कोशिश करेंगे कि क्रॉस प्रोडक्ट का जो यूज़ है वो है क्या, वो समझेंगे हम। और इस पर फिर कुछ क्वेश्चंस भी हम करने वाले हैं। प्रैक्टिस करते रहेंगे, हर एक नियम के बाद, हर एक छोटे-छोटे चीज़ों के बाद हम क्वेश्चन भी करते रहेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। लास्ट लेक्चर में थोड़ा सा मैं बता दूं कि लास्ट लेक्चर हमने क्या पढ़ा था, तो रिकैप थोड़ा सा कर लेते हैं, रिकैप कर लेते हैं। ओके, रिकैप रिकैप में हमें ये जानना है कि हमने लास्ट लेक्चर में क्या पढ़ा था। तो हमने अदिश गुणनफल पढ़ा था, दो सदिशों का अदिश गुणनफल हमने सीखा था। अदिश गुणनफल के हमने बारे में बात की थी। अदिश गुणनफल में हमने कहा कि let's say कि एक सदिश ए है, एक सदिश ए एंड दूसरी सदिश हमारे पास बी है। तो इसका अदिश अगर मैं गुणनफल करूंगा तो अदिश गुणनफल आप जानते हैं कि अगर मैं करूंगा तो ये हो जाएगा ए डॉट बी। ठीक है, ए डॉट बी। Let's say कि कोई तीसरी सदिश निकल के आ रही है, मान लो सदिश सी बन रहा है, ये जो इसका मान आएगा वो एक सदिश तीसरी सदिश मिले, सॉरी एक अदिश मिलेगा, माफ़ करिएगा, क्योंकि यहाँ पर अदिश गुणनफल है तो जब हम अदिश गुणनफल करेंगे तो हमें एक अदिश राशि मिलेगी सी, और ये बराबर हो जाएगा ए बी, और इनके दोनों के बीच का कोण, ए और बी के बीच का कोण, जिसका हम कोज्या लिखते हैं, मतलब कॉस थीटा लिया करते हैं। तो ये छोटी सी चीज़ है जो कि मैंने बताया था। यहाँ से मैंने फिर बताया कि अगर मुझे थीटा निकालना है तो थीटा के लिए आप क्या करते हैं, आप लिखते हैं A dot B divide by, यहाँ पर कॉस थीटा भी है तो कॉस इनवर्स, और यहाँ पर आप देख सकते हैं ए बी आ जाएगा। इसको थोड़ा सही से लिख दूँ मैं। तो अगर इनके बीच के एंगल को आपको निकालना है, थीटा निकालना है, तो आप ये फॉर्मूला यूज़ करते हैं और ऐसे निकाल लेते हैं। तो बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं। जोड़ने का तरीका मैंने बताया, सदिश का जब नियम मैंने बताया तो इसमें दो नियम मैंने बताए थे, इसके दो नियम मैंने बताए, त्रिभुज वाला नियम और समांतर चतुर्भुज नियम। तो दो नियम बताए थे। इसमें आपको मैंने इतना बताया था कि अगर दो सदिश दी गई हैं किसी भी प्रकार से, तो इनको अगर देखें तो इसको पीछे बढ़ा के अगर देखेंगे तो आप सदिश की, देखो सदिश की जो लंबाई है एक तरह से इसका परिमाण बता रहा है, और ये दिशा तो आप देख ही रहे हैं किधर की तरफ पॉइंट आउट कर रहे हैं। जोड़ने का तरीका मैंने बताया था कि एक जहां खत्म हो रहा है दूसरे को वहीं पर स्टार्ट करेंगे, सेम स्लोप के साथ, स्लोप को चेंज ना करते हुए सेम स्लोप के साथ आप स्टार्ट कर देते हैं। तो let's say कि ये बी हो गया सदिश, ये ए हो गया सदिश, और आप जब इन दोनों पॉइंट को मैच करवाते हैं, ये पॉइंट और ये पॉइंट, तो जो रिजल्टेंट प्राप्त होता है, जो रिजल्टेंट यहाँ पर प्राप्त हो रहा है बेटा हमें, हम्म, तो रिजल्टेंट यहाँ पर क्या बताएगा, ये येलो वाली लाइन जो हमने खींची है ये परिणामी सदिश आर को बताएगा, आर या फिर जो हमने लिया है यहाँ पर सी, ठीक है, वो सी को बताएगा, ठीक है। तो सी का परिमाण एक्चुअली बताएगा। जब हम इसका डॉट प्रोडक्ट लेंगे तो अलग बात है, लेकिन सिर्फ अगर दिशा देखें तो आर, आर लिख लीजिए, सदिश आर आप बोल सकते हैं। और जो सदिश आर है अगर सिर्फ योग कर रहे हैं, देखो ये गुणन का नियम था, माफ़ करिएगा मैंने जो ये लिया है ये योग के नियम होते हैं, थोड़ा सा मेरा दिमाग मुझे लगता है काम कम कर रहा है आज, है ना। <laughs> हाँ, वो योग का नियम था, तो ये योग का नियम है। यहाँ पर सदिश आर जो रिजल्टेंट निकल के आ रहा है ए प्लस बी आप लिखेंगे, सदिश आर इक्वल्स टू आप लिख सकते हैं यहाँ पर कि सदिश आर is equals to सदिश ए प्लस सदिश बी, this is it. तो इस प्रकार से चीज़ें मैंने आपको पढ़ा रखी हैं, बता रखी हैं। एंड एंगल आप देखेंगे तो ए और बीच का जो एंगल है वो आप देख सकते हैं थीटा है, इसको हमने अल्फा बोला था, इसका भी मान हमने निकाल लिया था, ये थीटा है। फिर चतुर्भुज का जब हमने नियम बताया था तो एक और एंगल बनता था बी और आर के बीच का, जिसको हम बीटा बोलते हैं। ए और आर के बीच का मतलब रिजल्टेंट के बीच का अल्फा है और वो बीटा कोण है, तो आपको निकालना सिखा दिया था। अभी हमने सीखना है दो सदिशों का सदिश गुणनफल, vector product of two vectors. इसको हम क्रॉस प्रोडक्ट भी बोलते हैं इंग्लिश में, आप सुने होंगे कई बार क्रॉस प्रोडक्ट। तो क्रॉस प्रोडक्ट में अभी हमने जब डॉट प्रोडक्ट किया था तो हमने देख, आपने देखा कि ए और बी के बीच में डॉट लग रहा था, ठीक है। अदिश गुणनफल को हम डॉट प्रोडक्ट भी बोलते हैं, डॉट प्रोडक्ट। डॉट यहां पर आप देख सकते हैं, this is the dot, ठीक है। ये गुणा का जो चिन्ह है ये डॉट कहलाता है, डॉट, ठीक है, क्योंकि एक बिंदी रख रहे हैं हम। क्रॉस में जब हम करते हैं तो प्रॉपर, जैसे लेट से कि यदि हमारे पास ए एवं बी दो सदिश हैं, सॉरी दो सदिश हैं, ठीक है, तो सदिश गुणनफल जो आएगा, जो सदिश गुणनफल दिखेगा बेटा मुझे, वो लेट से कि कोई तीसरी सदिश निकल के आएगी और यहाँ पर जब इनका सदिश गुणन करेंगे हम तो यह आएगा ए और डॉट नहीं लगेगा यहाँ पर, हमने कहा क्रॉस प्रोडक्ट, क्रॉस का मतलब ये चिन्ह आएगा और बी। हालांकि दोनों का यहाँ पर जब हम सदिश गणित पढ़ते हैं तो इस पे मतलब इनका हमें क्लियरली पता होना चाहिए कि इस चिन्ह को हम सदिश के लिए इस्तेमाल करते हैं, क्रॉस डॉट इस्तेमाल करते हैं अदिश गुणन के लिए। वैसे नॉर्मल जब गिनतियों का गुणा करते हैं हम तो चाहे मैं एक गुणे दो लिखूं या एक और यहाँ पर जैसे लेट से कि एक गुणे दो बोल रहा हूँ मैं, या, या इसको ऐसा बोलिए कि जैसे आप लिखते हैं मान लीजिए कि पाँच एक्स और गुणे आपको टू एक्स करना है, ठीक है। इसको आप पाँच एक्स डॉट में टू एक्स करेंगे तब भी वही आएगा, अगर आप पाँच एक्स और यहाँ पर टू एक्स लिखेंगे तब भी, तो रिजल्ट यहाँ सेम मिलने वाला है। यहाँ पर देखें तो पाँच दूनी दस एक्स स्क्वायर, यहाँ पर भी दस एक्स स्क्वायर, यहाँ पर भी दस एक्स स्क्वायर, यहाँ पर चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। जब हम इसको बोलते हैं बेटा बीज गणितीय गुणन, ठीक है, बीज गणित है ये, ये सदिश गणित है, ठीक है, ये सदिश गणित है, वो बीज गणित है, तो इसको हम बीज गणित बोलते हैं।
बीज गणित के नाम से इसको हम पुकारते हैं और ये सदिश गणित हो जाता है। तो बीज गणित में डॉट और क्रॉस का इतना कुछ महत्व नहीं, बस गुणा करना है, मतलब गुणा करना है, चाहे आप ब्रैकेट लगा लीजिए, डॉट लगा लीजिए या क्रॉस लगा लीजिए, गुणा है। यहाँ पर इसका मतलब चेंज है क्योंकि यहाँ सदिश हैं, इनमें दिशा है, इसमें सिर्फ मैग्नीट्यूड है, यहाँ पर दिशा भी है मैग्नीट्यूड के साथ साथ। तो जब हम इसका आंसर निकालेंगे तो ये c इक्वल्स टू हमारा आ जाएगा, सदिश c जो है, या इसी को मैं आगे लिख दूँ तो जब आप मल्टीप्लाई करेंगे, क्रॉस प्रोडक्ट लेंगे, तो आपको बराबर यहाँ पर प्राप्त होगा ए बी साइन थीटा, ये प्राप्त होता है आपको, ठीक है। तो दो सदिशों का सदिश गुणन जो है आप देख सकते हैं, जब करते हैं तो एक सदिश राशि मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पर नोट कर लीजिएगा, जब दो सदिशों का सदिश गुणन होता है, सदिश गुणन करते हैं तो परिणामी, ठीक है, गुणनफल के रूप में एक सदिश राशि ही प्राप्त होती है। मतलब कि दो वेक्टर का जब हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो बेटा हमें वेक्टर ही प्राप्त होता है। देख सकते हैं सी सदिश है यहाँ पर, सी अदिश नहीं है। लेकिन जब हम डॉट कर रहे थे, अभी पीछे आपको दिखाया कि जब हमने डॉट किया था तो जो सी मिली थी ये अदिश राशि थी। ये क्या थी बेटा? अदिश राशि है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सी, यहाँ सी जो है ये सदिश राशि है। तो सदिश गुणनफल जो है आप देख सकते हैं, जो सदिश गुणनफल है उसमें सदिश राशि प्राप्त होती है जब हम क्रॉस करते हैं। तो अब इस क्रॉस का मतलब क्या है थोड़ा सा हम समझेंगे सही तरीके से, क्रॉस है क्या। ये जो सदिश गुणनफल है ये भौतिक विज्ञान में बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत जगह इस्तेमाल करते हैं। हालांकि दोनों इंपॉर्टेंट है, बट इसमें थोड़ा सा दिक्कत आ जाती है बच्चों को सदिश गुणन में, क्योंकि यहाँ पर आपको दिशाओं को ध्यान में रखते हुए गुणा करना होता है और इसके साथ साथ कई बार अक्ष के साथ होता है। त्रिविमीय ज्यामिति में आप जब देखते हैं एक्स वाई जेड डायरेक्शन हो जाते हैं और वहाँ पर आपको अगर कोई सदिश दिया है एक्स में, वाई में, फिर आपको एक दूसरे सदिश दिया है, एक से दूसरे में जा रहे हैं तो किस प्रकार से आपका गुणा होगा, या एक तल में दिया है, एक तल से दूसरे तल में कोई सदिश है उसमें हो रहा है, या सेम तल में दोनों सदिश है तो किस तरह से गुणा होगा। तो सिंपल सिंपल सी चीज़ें हैं, बेसिक चीज़ें हैं, ये स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। आ, कुछ चीज़ें आपको पहले से पता है, जैसे लेट से कि मैं पहले तो एग्जाम्पल बता दूँ, इसका नियम बता देता हूँ बेसिक सा जो इसका नियम है, जैसे जिसकी दिशा है वो क्या होगी।
तो सी की दिशा ए क्रॉस बी की दिशा में है, ए क्रॉस बी के लंबवत दिशा में एक्चुअली, ठीक है। जो लंबवत दिशा निकल के आएगी वो सी की दिशा होगी, मतलब ए क्रॉस बी की दिशा होगी। ए और बी के लंबवत जब क्रॉस करेंगे तो इसके लंबवत जो दिशा है वो सी है, सी की दिशा है। अब है कहां पर एग्जैक्टली, तो इसको एक स्क्रू के नियम से भी हम बताते हैं, ठीक है। गणित, भौतिक विज्ञान में एक चैप्टर आपको पढ़ने को मिलेगा, गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व, ठीक है। वहां पर आपको पढ़ाया जाता है मैक्सवेल का कार्क स्क्रू नियम। तो हम वहां पर बताते हैं कि दाहिने हाथ से अगर स्क्रू को कसते हैं तो किस प्रकार से स्क्रू आगे बढ़ता है और जिस तरह से हाथ घूम रहा है उस दिशा में चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं होती हैं उस तार के चारों तरफ। तो ये एक नियम जो है यहाँ पर भी थोड़ा सा उसी प्रकार से हम इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, बट एक बेसिक सा तरीका मैं आपको पहले बताता हूँ, उसके बाद हम पर्टिकुलरली उस मेथड की बात कर लेंगे। तो let's say कि ये एक सदिश है, या इसको इधर ना लेके थोड़ा ऐसा करते हैं कि एक्स वाई जेड डायरेक्शन को अभी थोड़ा सा हम दूर रखते हैं, ठीक है। ये दो समतलीय सदिश हैं, ठीक है। ये ए सदिश है और ये बी सदिश है, और ए से बी की तरफ अगर मुझे क्रॉस करना है, यहाँ पर दिशा का भी ध्यान रखना है। जब मैं लिख रहा हूँ ए क्रॉस बी मतलब ए से बी की तरफ हमें क्रॉस करना है, ठीक है। तो ए से बी की तरफ करेंगे तो ये थीटा हम इस प्रकार से लेंगे, ये थीटा एंगल है मान लेते हैं। जब मैं क्रॉस करूंगा यहाँ पर ए क्रॉस बी करूंगा, आप समझिएगा इसको, तो ए क्रॉस बी का मतलब कि मैं ए से बी की तरफ हाथ घुमाऊं। नियम क्या है, अपने हाथ को इस तरह से फैलाएं, अपने हाथ को इस तरह से फैलाएं, जो ए सदिश जिधर से जो पहला है, जैसे मुझे एक्स क्रॉस वाई करना है तो एक्स पे रखूंगा और वाई की तरफ घूमूंगा, तो मैं ए पर रखूंगा और घूमना किधर, क्रॉस किधर करना है, वाई की तरफ। तो जब मैं क्रॉस करूंगा तो डॉट यहां पर देखिए, हाँ, मेरा अंगूठा जो है वो दिशा बताएगा बेटा किसकी, ये दिशा बताएगा सी की, इसका रिजल्टेंट जो निकल के आ रहा है, इसका जो रिजल्टेंट निकल के आ रहा है उसकी दिशा बता रहा है। तो जो सी की दिशा है, हालांकि वो बाहर की तरफ है, बट बाहर की तरफ मैं नहीं दिखा सकता, तो मैं इसको ऊपर की तरफ थोड़ा दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ कि ये सी की दिशा आ जाएगी, ठीक है। अच्छा, इसको थोड़ा सा और सही तरीके से मैं दिखाता हूँ, इसको और सही, सही तरीके से आप इस तरह से मान सकते हैं कि चलो मैं इसको एक्स डायरेक्शन बोल लूँ, ठीक है, और ये मेरे लिए वाई डायरेक्शन हो, लेट से कि वाई डायरेक्शन है, ठीक है। एक्स डायरेक्शन और वाई डायरेक्शन इस तरह से अक्ष हैं, और सदिश इस प्रकार से हमें दी रखी है। लेट से कि हमें सदिश दी है, हम्म, सदिश में मैं मान लेता हूं कि मुझे ये डायरेक्शन दे रखी है, ये जेड डायरेक्शन है, ठीक है, इस प्रकार से। जेड डायरेक्शन हालाँकि मैं इधर भी बना सकता हूँ, इधर भी बना सकता हूँ। जेड डायरेक्शन को मैं इधर भी बना सकता हूँ कि ये जेड है, कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है क्योंकि लंबवत है। अब उसको हालाँकि जेड डायरेक्शन इधर भी नहीं है, हालाँकि जेड डायरेक्शन तो बाहर की तरफ, तो मैंने इधर बना लिया, मैं इधर भी बना सकता हूँ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। तो अब मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि अगर मैं जेड से एक्स की तरफ घूमूँ, आपको ये पता है कि इसके बीच में एंगल कितना है बेटा, इन दोनों के बीच में एंगल कितना है, 90 डिग्री है, पता है ना, एक्स और जेड एक्सिस के बीच में 90 डिग्री। लेकिन मैं अब जेड से अगर एक्स की तरफ क्रॉस करूं, मान लीजिए कि कोई सदिश जेड पे है, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, चलिए मान लेते हैं ये बी सदिश है और ये मान लेता हूं मैं इस पर ये मान लेता हूं मैं कि ये ए सदिश है। तो जब मैं ए सदिश से बी सदिश की तरफ घूमूंगा, देखो ये ए सदिश से बी के सदिश की तरफ घूमूंगा तो जो डायरेक्शन मिलेगी वो वाई मिलेगी, सिंपल सी। तो जो रिजल्टेंट डायरेक्शन आपको देखने को मिल रही है वो क्या मिलेगा बेटा, वो वाई डायरेक्शन मिलेगी। और जो ए क्रॉस बी है मतलब सी है, ये बताएगा ए क्रॉस बी को। तो जो सदिश मिलेगी हमें वो वाई डायरेक्शन मिलेगी। हम घूम किधर रहे हैं, एक्स, एक्स की तरफ घूम रहे हैं जेड से, तो जेड क्रॉस एक्स जब मैं करूंगा तो मुझे वाई एक्सिस मिल रही है, आप देख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, लेकिन जब इसके उल्टा घूमूंगा तो क्या होगा? अभी तो मैंने कहा कि एक्स से वाई की तरफ घूम रहे हैं, जैसे यहाँ पर मैंने बी से जो है मैंने घूमने की कोशिश की ए से बी की तरफ, तो हमें सी मिल रहा है ऊपर की तरफ। लेकिन अगर मैं डायरेक्शन चेंज कर दूं, इधर से इधर घूमूं, इधर से इधर की तरफ घूमना हो, तो हमें जो सदिश मिलेगी, ठीक है, जो हमें सदिश मिलेगी वो मिलेगी सी नहीं बल्कि माइनस सी। और आप इसको देखेंगे कि माइनस सी की डायरेक्शन जो है बेटा नीचे की तरफ होगी, ये होगी माइनस सी की डायरेक्शन। तो सी जो होगा वो नीचे की तरफ इस बार आएगा माइनस सी के डायरेक्शन में। इसी प्रकार से जब मैं बी से सी, बी से ए की तरफ आऊँगा या एक्स से जेड के एक्सिस की तरफ आऊँगा तो ये माइनस वाई मिलेगी मुझे। तो इसका मतलब मुझे समझ में आया कि यहाँ पर जो क्रम विनिमेय का नियम होता है वो नहीं पालन होगा। अर्थात मैं बोल रहा हूँ कि ए क्रॉस बी जो है वो बराबर नहीं होता B cross B cross A के, बल्कि, बल्कि ये जो है, ये जो है, ये होता है कि ए क्रॉस बी जो है ये बराबर होता है minus of B cross A के, क्योंकि जब मैं बी से ए की तरफ जाऊंगा तो डायरेक्शन चेंज हो रहा है यहाँ पर, और डायरेक्शन चेंज हो रहा है आप देख सकते हैं, जब मैं इधर से इधर घूम रहा हूँ तो ये डायरेक्शन आ रही है मेरे अंगूठे की, ठीक है। लेकिन जब मैं इधर से इधर घूमूंगा तो अंगूठा मेरा नीचे की तरफ है। जैसे यहाँ पर आप देखें ए से बी की तरफ घूमा तो सी आया, ठीक है, बाहर की तरफ है हालांकि सी। और जब मैं बी से ए की तरफ घूमूंगा तो मेरा अंगूठा अंदर होगा, बी से ए की तरफ घूमूंगा तो अंगूठा अंदर मतलब नीचे की तरफ मैंने मान लिया कि बी से सी की तरफ, बी से ए की तरफ घूमा तो अंगूठा नीचे की तरफ, मैंने इस प्रकार से इसको मान लिया है। तो अब देखेंगे कि डायरेक्शन यहाँ पर किस प्रकार से मैटर करता है।
इसको सिमिलरली हम जो है एग्जाम्पल में बताते हैं। जैसे मैं इसको और सही तरीके से एक चित्र बना के आपको समझाने का कोशिश प्रयास करता हूँ। ओके, तो एक छोटा सा चित्र बनाने का प्रयास है मेरा यहाँ पर। तो ये आप समझ रहे हैं कि एक प्लेट है, प्लेन है, एक समतल है, ठीक है, एक समतल है यहाँ पर, और समतल में ही यहाँ पर दो सदिश हैं, ठीक है। समतल में ही मैं मान लेता हूँ कि दो सदिश हैं। एक मैं मान लूँ कि चलो ये सदिश है और एक मान लेता हूँ कि ये सदिश है। तो अगर मैं ए इसको मान रहा हूँ, बी इसको मान रहा हूँ, मैं थ्री डी को समझाने का प्रयास कर रहा हूँ और मैं ए से बी की तरफ घूमने का प्रयास कर रहा हूँ। पहली बार इसके एंगल, इसका एंगल थीटा है, तो ये पहली बार मैं इधर घूमूंगा तो आप देखो एक ही प्लेन पे घूम रहा हूँ, मतलब इसको समझिए कि मेरा हाथ है ये। तो ये ए से बी की तरफ मैं जब घूमूंगा, इसमें यहाँ से मैं ए की, ए से, ए से बी की तरफ, मान लीजिए कि ये मेरी उंगली छोटी वाली क्या है, ए है, और ये मेरा अंगूठा क्या है, बी है। तो मेरे हाथ को देखिएगा कि मैं अगर अपनी इस उंगली से इस उंगली की तरफ अगर मैं घूमूंगा तो अपना हाथ रखूंगा इस प्रकार से। आप देखिए इसको ऐसे समझिए, ये उंगली है मेरी, यहाँ से मैं यहाँ घूम रहा हूँ, इसके बीच में एंगल थीटा है यहाँ पर। इन तीनों उंगलियों को आप इग्नोर करिए, आप इतना देखिए बस ये। तो इसको ए सदिश मानिए, इसको बी सदिश मानिए इस प्रकार से। तो जब मैं ए से बी की तरफ घूमूंगा तो मेरा अंगूठा देखिए कहाँ है, ये एक ही तल में है, समतलीय सदिश बोलते हैं इनको। एक ही तल में जब सदिश स्थिति होती है, स्थित होती हैं, दो हो, चार हो, दस हो, पचास हो, सौ हो, वो सारी की सारी समतलीय बोली जाती हैं क्योंकि सेम तल में लाई कर रही हैं, एग्जिस्ट कर रही हैं। तो जब मैं ए से बी की तरफ घूमूंगा तो मेरा अंगूठा ऊपर की तरफ बता रहा है, अर्थात इस पॉइंट पर अगर आप देखेंगे या मैं आपको दिखाने का प्रयास करूं तो यहाँ पर जो रिजल्टेंट सदिश होगी वो अपवर्ड डायरेक्शन, मतलब इस प्लेन से ऊपर की तरफ आएगी, और ये सदिश जो होगी वो सी होगी, जो कि मैंने आपको बता रखा है, जो कि आगा ए क्रॉस बी के। क्लियर है? जब मैं ए क्रॉस बी की बात कर रहा हूं तो, तो यहाँ पर आपको समझ में आ, आ रहा होगा कि मैं एग्जैक्टली कहना क्या चाह रहा था, जो कि यहाँ पर वो चित्र क्लियर नहीं हो रहा था। अब मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पर आपको ये चित्र कंप्लीट हो गया होगा तो या क्लियर हो गया होगा। तो इस तरह से आप देख सक-, देख सकते हैं कि किस प्रकार से हम ए और बी को क्रॉस करते हैं। यहाँ पर क्रॉस करने का सबसे, अ, अच्छा तरीका, सबसे एक, एक छोटी सी बात यह भी है जो कि आपको पहचाननी है कि यहाँ पर दोनों सदिश के पूंछ जो हैं एक ही जगह जुड़े होते हैं, उनके सिर अलग-अलग तरफ होते हैं, मतलब उनका जो हेड होता है वो डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में है। लेकिन यहाँ पर जो, अ, जो स्टार्टिंग पॉइंट है, जो टेल होता है, जो, जो, जो पूंछ होती है सदिश की, वो एक ही बिंदु पर जुड़े होते हैं दोनों के, ठीक है। तभी हम तो कुल मिला के क्रॉस का मतलब क्या है, रोटेशन हम देखते हैं। अब सही समझिएगा, क्रॉस का शाब्दिक अर्थ या फिजिकल मीनिंग अगर मैं बताऊँ तो फिजिकल मीनिंग ये है कि मैं ये कह रहा हूँ कि एक सदिश दूसरे सदिश के लिए की तरफ जब क्रॉस ले रहे हैं तो इसका मतलब वो किस अक्ष के अबाउट घूम रहे हैं और कितना घूम रहे हैं। तो जैसे थीटा घूम रहे हैं लेकिन घूम किसके अबाउट रहे हैं, इस सी अक्ष एक्सिस के। सी सदिश जो है वो निकल के आ रहा, मतलब जब मैं घुमा रहा हूँ इसको ऐसे क्रॉस कर रहा हूँ यहाँ से यहाँ की तरफ, तो आप देख सकते हैं जो घूमने वाली अक्ष है वो क्या है, जो अंगूठा जा रहा है ये एक अक्ष है और जो इसका रिजल्टेंट आ रहा है इसी अक्ष पे आ रहा है। तो आप देख सकते हैं इनका और इसका, ए और बी का घुमाव इस अक्ष के परितः कितना है ये हमें बताता है ए क्रॉस बी, मतलब क्रॉस प्रोडक्ट या सदिश गुणन। तो सदिश गुणन हमें बताता है कि किस प्रकार से वितरण है, सदिश किस प्रकार से उस तल में या उस जगह पर किस प्रकार से फैली हुई है, कितने एंगल पे फैली हुई है दोनों सदिशें, और किस प्रकार से एक दूसरे के सापेक्ष जब हम निकालते हैं तो किस अक्ष के सापेक्ष उनका घूर्णन हम निकाल सकते हैं, क्रॉस निकाल सकते हैं, वो है घूर्णन नहीं बोल सकते हैं, रोटेशन एक तरह से आप वही बोल सकते हैं आप, ठीक है। तो इस प्रकार से आप देखते हैं, जैसे मैंने बेसिक बात की थी कि ये नियम है, इसको हम नहीं लिख सकते, लेकिन ये होता है ए क्रॉस बी बराबर बी क्रॉस ए नहीं लिख सकते हैं, अर्थात जब मैं ए क्रॉस बी करूंगा तो मुझे क्या मिल रहा है बेटा, ए बी साइन थीटा, ठीक है, क्योंकि लंब एकदम प्राप्त होता है ए और क्रॉस के क्रॉस ए, ए और बी के क्रॉस का लंब प्राप्त हो रहा है, साइन थीटा के साथ ही आएगा। और जब मैं बी क्रॉस ए करूंगा, जब मैं बी क्रॉस ए करूंगा तो मुझे minus A B sine theta प्राप्त होगा। इसीलिए मैंने कहा कि ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, ठीक है। तो ए क्रॉस बी जो है वो बराबर होता है माइनस साइन के बी क्रॉस ए के, ठीक है। डायरेक्शन चेंज होगी बेटा, यहाँ पर मान सेम रहेगा ये याद रखें, लेकिन डायरेक्शन चेंज हो जाएगा। अगर मैं इसको बोल रहा हूँ ये सी सदिश है और इसको मैं बोल रहा हूँ ये डी सदिश है, तो आप दोनों में संबंध इस तरह से मैं बोल सकता हूँ कि सी और डी जो है, जो मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड ऑफ सी सदिश बराबर है मैग्नीट्यूड ऑफ डी सदिश। लेकिन अगर डायरेक्शन देखूं तो मैं ये नहीं बोल सकता कि सी सदिश, मैं ये नहीं बोल सकता कि बराबर है डी डी सदिश के, नहीं, बल्कि सी सदिश बराबर है माइनस ऑफ डी सदिश के। तो इस प्रकार से ये तीन निष्कर्ष निकल के आ रहे हैं। परिमाण बराबर है, अर्थात मैं बोल सकता हूँ सी का परिमाण बराबर है डी के, लेकिन डायरेक्शन अपोजिट है। तो मान बराबर है लेकिन डायरेक्शन अपोजिट है, क्योंकि वो पॉजिटिव डायरेक्शन को इंडिकेट कर रहा है, ये नेगेटिव, दोनों के मान जो है वो बराबर है, दोनों की वैल्यू सेम है। तो ये कुछ रिजल्ट है, कुछ रिजल्ट है जो कि आपको याद रखना है, जिसको आपको यूज़ करना है। ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं, इनको आप ध्यान में रखेंगे।
सी और डी सदिश मैंने बोल लिया है कि मान लेते हैं वो सी सदिश है, मान लेते हैं वो डी सदिश है, तो दोनों का प्रोडक्ट, दोनों का क्रॉस लूँगा मैं तो इस प्रकार से निकलेगा, ठीक है, क्रॉस प्रोडक्ट लूँगा तो, तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं। अच्छा, बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं, बहुत धीरे धीरे मैं चल रहा हूँ ताकि आपको समझने का मौका मिले। धीरे धीरे मैं एग्जाम्पल्स भी ले रहा हूँ, छोटे छोटे एग्जाम्पल्स और लूँगा मैं, लेकिन उससे पहले एक क्रॉस प्रोडक्ट बढ़िया वाला करके देखेंगे। तो एक क्रॉस प्रोडक्ट करने के लिए मैं एक एग्जाम्पल लेता हूँ, एज एन एग्जाम्पल एक एग्जाम्पल लेता हूँ कि लेट से कि ए इक्वल्स टू हमारे पास है ए, या इसको इससे बताने से पहले मुझे अभी आई और जे और के सदिश को भी थोड़ा सा एक्सप्लेन करना होगा। अच्छा, मैं कहूँ कि अगर एक एकांक सदिश मैं निकालूं किसी सदिश का, ठीक है, मान लीजिए कि एकांक सदिश मैं ले लेता हूँ, कोई भी एकांक सदिश एन ले लेता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है ये, याद रखिएगा, मैं ले रहा हूँ एकांक सदिश एन कैप या एन जो है एकांक सदिश है का सदिश गुणन एन कैप के साथ। समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ पर मैं ये कह रहा हूँ कि मैंने अभी दो सदिशें ली थी, एक ए और एक बी, तो मैंने ए सदिश का बी सदिश के साथ क्रॉस लिया, डायरेक्शन में मिली ये ए क्रॉस बी आया। क्या हो अगर मैं ए सदिश का ए सदिश के साथ ही क्रॉस लूँ, या एक्स अक्ष का एक्स अक्ष के ही साथ अगर मैं गुणा करूँ, ठीक है, I cap cross I cap करूँ या J cap cross J cap, तो जब मैं आई कैप का आई कैप के साथ या ए सदिश का ए सदिश के साथ ही अगर मैं निकालूँगा तो कोई घूर्णन नहीं है। कैसे करोगे? ए सदिश से ए सदिश की तरफ कैसे हाथ घुमाओगे? कुछ है ही नहीं ना घुमाने को, कोई एंगल नहीं है, कुछ नहीं है। तो ए सदिश को ए सदिश के साथ घुमाएँगे तो क्या मिलेगा? जीरो मिलेगा। मतलब दोनों समांतर हो गए, तो दो समांतर सदिशों के बीच का जो, जो दो समांतर सदिशों का जो सदिश गुणन होता है वो जीरो होता है, क्योंकि उनके बीच का angle theta equals to zero, तो साइन थीटा क्या हो जाएगी? जीरो। साइन थीटा जीरो हुआ, सब जीरो प्राप्त हो जाएगा। तो मतलब मैं यहाँ पर अगर लूंगा तो सिंपल सी बात है कि मैं एन कैप, ठीक है, क्रॉस करूंगा अगर मैं एन कैप के साथ, तो सिंपल सी बात है क्या प्राप्त होगी बेटा, क्या प्राप्त होगी? इनका एकांक सदिश है, इसका परिमाण कितना है? वन, ठीक है, और इनटू में इसका भी परिमाण कितना है? वन, और इनटू में आ जाएगा साइन थीटा, थीटा की वैल्यू कितनी है? Zero degree, theta equals to zero degree, तो मतलब क्या आ जाएगा? One into one into zero, मतलब जीरो आ जाएगा आंसर। तो आप ये देख सकते हैं कि जब हम किसी सदिश का क्रॉस प्रोडक्ट उसी के साथ लेते हैं तो हमें जीरो प्राप्त होता है। अर्थात इसका रिजल्ट ये समझिए कि दो समांतर, ठीक है, दो समांतर सदिशों का सदिश गुणन फल शून्य होता है। ठीक है, दो अगर समांतर सदिश हैं एक दूसरे के, दो समांतर सदिशों का सदिश गुणनफल शून्य होगा। ठीक है, इसका दूसरे शब्दों में भी मैं लिख दूं कि किसी सदिश का या किसी सदिश ए लिख लेते हैं एग्जाम्पल के तौर पर, ए का स, किसी सदिश ए का स्वयं के साथ, किसी सदिश ए का सदिश गुणनफल, ऐसा लिख लेता हूं, गुणनफल स्वयं के साथ, स्वयं अर्थात ए के साथ, किसी सदिश ए का सदिश गुणनफल स्वयं अर्थात सदिश ए के साथ करने पर शून्य सदिश प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होगा बेटा? शून्य सदिश प्राप्त होता है। यह शून्य होता है ना लिखना चाहिए क्योंकि शून्य परिमाण है और मैंने कहा है कि जब क्रॉस होगा तो सदिश ही प्राप्त होगा, तो शून्य सदिश। अब आप सोच रहे होंगे सर शून्य सदिश क्या है? शून्य एक्चुअली सदिश है, शून्य सदिश लगा देंगे, शून्य के ऊपर बार लगा है, सॉरी कैप लगा है, शून्य सदिश, क्योंकि हमने ये कहा नहीं तो रूल के खिलाफ हो जाएगा। हमने ये बताया है आपको कि जब दो सदिशों का सदिश गुणनफल होता है तो सदिश ही प्राप्त होता है। अब भले वो शून्य हो लेकिन शून्य को हम सदिश दिखा लेते हैं। शून्य की कोई डायरेक्शन नहीं है, एक स्थिति है, लेकिन फिर भी क्योंकि हमें रिजल्ट जो है या कह सकते हैं जो नियम है, जो लॉ है, जो रूल है, उसके हिसाब से देखें तो सदिश ही प्राप्त होना चाहिए। अर्थात शून्य को हमने सदिश माना, जो कि नल वेक्टर कहलाता है। नल मतलब कुछ नहीं, ठीक है, नल वेक्टर बोल देते हैं। वेक्टर मतलब वो किसी का डायरेक्शन भी नहीं बता रहा है क्योंकि उसका परिमाण भी नहीं है, उसका डायरेक्शन भी नहीं है, बट एक पॉइंट है, लेकिन हम उसको फिर भी शून्य सदिश लिखते हैं। ठीक है, तो ये एक कह सकते हो आप कि शून्य सदिश प्राप्त होगा। ठीक है, तो शून्य सदिश है ये, इसको हम शून्य सदिश बोलते हैं।
शून्य सदिश है, ठीक है। तो ये शून्य सदिश आपको इस प्रकार से प्राप्त हो रहा है। यहाँ पर शून्य नहीं लिखना चाहिए क्योंकि हम सदिश गणित पढ़ रहे हैं, अगर अदिश होता तो मैं शून्य लिख देता सिर्फ, ठीक है, ओके। <clears throat> तो इस प्रकार से ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी प्रकार से क्योंकि हमने एकांक सदिश लिया है तो जो ध्रुवीय सदिश होते हैं, ध्रुवीय सदिश नहीं बल्कि निर्देशांक वाले जो सदिश होते हैं, ठीक है, जैसे I cap, J cap, K cap, तो इनका भी आप समझिएगा। इनके लिए मैं एक फॉर्मूला बढ़िया बताऊंगा मैं आपको। सिमिलरली यहाँ पर अगर मैं, जैसे अगर मैं कहूँ कि आई कैप का, ठीक है, चूंकि मैंने यहाँ पर देखा, चूंकि एन कैप का अगर मैं क्रॉस लूँ एन कैप के साथ तो वो प्राप्त होता है शून्य सदिश, है ना, शून्य प्राप्त होता है, जिसको आप लगभग लगभग अगर बेसिक भाषा में बोले तो शून्य लिख लीजिए, जीरो प्राप्त होता है, शून्य सदिश प्राप्त होता है, या जीरो लिख लीजिए आप, कोई दिक्कत नहीं है। इसी प्रकार अगर मैं इसी प्रकार आई कैप को अगर मैं क्रॉस करूं, आई कैप मतलब एक्स एक्सिस, एक्सिस को अगर मैं एक्स एक्सिस के साथ ही अगर मैं गुणा करूंगा या क्रॉस करूंगा, सदिश लूंगा, तो हमें फिर से जीरो सदिश प्राप्त होगी, जिसको मैं जीरो ही लिख रहा हूं। सिंपल सी बात है, मैं जीरो लिख लूंगा। इसी प्रकार मैं, अ, J cap cross J cap करूंगा तो ज़ीरो प्राप्त होगा। के कैप क्रॉस अगर मैं करूंगा के कैप तो हमें ज़ीरो ही प्राप्त होगा। लेकिन कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें और हैं जो आप चक्रीय गुणनखंड देखते हैं। चक्रीय गुणनखंड क्लास टेंथ में आपको पढ़ाई जाता है, पढ़ाया जाता है, जहाँ पर आपको सदिश नहीं होता है, लेकिन आप फिर भी ए बी सी में क्रॉस करते हैं, ए बी सी लिख लेते हैं या एक्स वाई जेड लिख लेते हैं या एल एम एन लिखा होता है, पी क्यू आर लिखा होता है, तो कुछ भी एक्स वाई जेड कुछ भी लिया जा सकता है, कोई भी चर लिया जा सकता है रिप्रेजेंट करने के लिए। तो जब आप चक्रीय गुणनखंड करते हैं तो चक्रीय क्रम यहाँ पर भी देखने को मिलेगा आपको इस सदिश गुणनफल में। तो सदिश गुणनफल में चक्रीय क्रम हम एक्स वाई और जेड के लिए जनरली निकालते हैं या देखते हैं। तो अगर एक चक्र मैं बना लूँ, सिंपल सी बात करूँ, चक्र मतलब एक सर्कल बना लिया, इसमें मैं ऑर्डर देने वाला हूँ। ऑर्डर मतलब कि अब देखिए, मैं इसको ऐसा मानिए, इसको बस आपको दिमाग में रखना है कि जैसे मैं कहूँ कि ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और इस प्रकार से जेड एक्सिस है। तो ऐसे ही मानना है एक्स वाई जेड। तो एक्स वाई जेड ना लिख के मैं आई कैप, जे कैप और के कैप सिर्फ कर दूंगा, ऐसा आपको समझना है। जैसे मैं कहूँ कि एक यहाँ पर मैं लिख देता हूँ डायरेक्शन के साथ, मैं इस दिशा को कह रहा हूँ ये आई कैप, और इस दिशा को मैं पॉजिटिव डायरेक्शन लेके चल रहा हूँ। मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ चीज़ों को। ये इसको मैं जे कैप बोल दूँ और थोड़ा पास पास हो गया ये, इसको थोड़ा दूर कर लेते हैं, ठीक है। तो एक आई कैप हो गया, एक जे कैप ले लेता हूँ मैं, और एक हो जाएगा फिर यहाँ पर के कैप।
ठीक है, तो I cap J cap K cap है। अच्छा, यहाँ पर याद रखिएगा कि यहाँ पर जो मैं, अ, डायरेक्शन लिया हूँ, इस डायरेक्शन को मैं पॉजिटिव बोल रहा हूँ। ठीक है, मैं यहाँ पर डायरेक्शन को दिखा देता हूँ कि ये जो डायरेक्शन है, ये जो डायरेक्शन है, इस डायरेक्शन को मैं पॉजिटिव लेके चल रहा हूँ। लेकिन जब मैं इस डायरेक्शन में घूमूंगा, कौन सी डायरेक्शन बेटा, इस डायरेक्शन में अगर मैं घूमूंगा, इस डायरेक्शन में इधर से इधर की तरफ अगर मैं घूमूंगा तो मैं इस डायरेक्शन को बोलूँगा ये नेगेटिव डायरेक्शन है। मतलब इस डायरेक्शन में घूम रहा हूँ तो ये पॉजिटिव डायरेक्शन है, मैं ऐसे घूमूंगा तो ये नेगेटिव डायरेक्शन होगा। ये आपको मान के यहाँ पर रखना है। क्लियर है? चलिए, तो अब मैं यहाँ पर अगर देखूं तो अगर मैं आई को आई के साथ क्रॉस करूं तो कुछ प्राप्त होगा नहीं, कहीं नहीं जाऊंगा। लेकिन जब मैं आई को जे के साथ क्रॉस करूंगा तो क्या मिलेगा, के। आपको एक्सिस पता है, मैंने अभी बताया था, तो के कैप। तो सिंपल सी बात, यहाँ पर अगर मैं चक्रीय क्रम में चलूं तो मुझे पता है कि मैं आई को अगर मैं जे के साथ क्रॉस करूंगा तो आई और जे के बीच में एंगल कितना होता है, एक्स और वाई एक्सिस, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के बीच में एंगल कितना होता है, थीटा इक्वल्स टू 90 डिग्री। तो आई क्रॉ आई आई और जे को क्रॉस करूंगा तो ये आ जाएगा वन इंटू वन और साइन आ जाएगा बेटा 90 डिग्री, और साइन 90 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, 1। तो आप देख सकते हैं ये प्राप्त होगा आपको 1। तो आई क्रॉस जे, जब आई क्रॉस जे मैं करूंगा तो डायरेक्शन जो हमें प्राप्त होगी वन क्रॉस वन तो है ही, लेकिन क्रॉस के साथ हमें डायरेक्शन है तो के कैप एक्चुअली मिलेगा। आई क्रॉस आई जब मैं कर रहा हूं तो माफ करिएगा, यहाँ पर, यहाँ पर हमें के लिखना होगा, तो डायरेक्शन हमें मिलेगी बेटा के कैप की। ठीक है, के कैप और साइन 90 अर्थात हमें वन इंटू के या हम इसको लिख सकते हैं सिर्फ के। ठीक है, तो हमें क्या प्राप्त होगा, के प्राप्त होगा। I cross J equals to K. इसी प्रकार से जे को अगर मैं क्रॉस करूंगा के के साथ, जे को अगर मैं के के साथ क्रॉस करूंगा तो जे और के मतलब वाई एक्स, वाई अक्ष, अ, अक्ष जो है और जेड अक्ष जो है उनको दोनों का क्रॉस लूंगा तो दोनों के बीच में एंगल फिर से 90 डिग्री, वाई और जेड अक्ष के बीच में एंगल 90 डिग्री, तो 90 डिग्री होगा तो अगेन ये 1 हो जाएगा, लेकिन प्राप्त क्या होगा, एक्स। ठीक है, अक्ष का जो सदिश है अर्थात हमें प्राप्त होगा आई के। इसी प्रकार से मैं अगर के से आई की तरफ आऊंगा, के से अगर मैं आई की तरफ क्रॉस लूंगा तो के क्रॉस I equals to आएगा जे कैप। तो आप देख सकते हैं ये तीन चीजें और प्राप्त हो रही है मुझे। लेकिन यहीं पर अगर मैं डायरेक्शन चेंज कर दूं, जैसे कि मैंने ये कहा था ये पॉजिटिव दिशा में हम चल रहे हैं, तो आई से जे किया तो के प्राप्त हुआ, जे से के किया तो आई प्राप्त हुआ, और के से जे, के से आई किया तो हमें जे प्राप्त हुआ। डायरेक्शन हमारी ये पॉजिटिव थी, क्लियर है। इस दिशा में हम चक्रीय क्रम इसको बोल रहे हैं, चक्र में चल रहे हैं। लेकिन अगर मैं चक्र के विपरीत चलूंगा तो आई से अगर मैं जे आऊं, आई से अगर मैं जे ना जाके आई से के आऊं, उल्टा आ जाऊं, जैसे मैं कहूं कि आई को मैं के के साथ अगर करूं तो हमें क्या प्राप्त होगा, तो ध्यान से देखिए, आई से के की तरफ जाऊंगा तो जे नहीं, माइनस जे प्राप्त होगा। सोचिए 90 डिग्री तो है, लेकिन क्रम बदल दिया तो चिन्ह क्या हो जाएगा, विपरीत। मैंने आपको बताया था अभी कुछ देर पहले कि ए क्रॉस बी जो है वो ए क्रॉस बी जो है वो बराबर होता है माइनस बी क्रॉस ए के। तो आई क्रॉस जे जो होगा वो बराबर होगा माइनस जे क्रॉस ए के। जैसे आई क्रॉस के करूंगा तो माइनस जे प्राप्त होगा, सिंपल सी बात है। तो यहां पर जो हमें प्राप्त होगा बेटा, यहां पर जो हमें सदिश प्राप्त हो रहा है, आई क्रॉस जब के करूंगा तो हमें प्राप्त होगा माइनस ऑफ जे कैप। इसी प्रकार से अगर मैं प्राप्त करूंगा के से जे जाऊंगा तो के क्रॉस जे करूंगा अगर मैं, तो हमें प्राप्त होगा माइनस आई कैप। और अगर मैं जे से आई जाऊंगा, जे क्रॉस आई करूंगा तो हमें प्राप्त होगा माइनस माइनस के कैप। तो इस प्रकार से ये नियम है, चक्रीय गुणनखंड है एक तरह से, चक्रीय क्रम हम देख देख रहे हैं, चक्रीय क्रम। तो चक्रीय गुणा का एक तरह का क्रम हमने ले लिया है, ठीक है। ये इस चित्र है और इस प्रकार से हम इसको एक्सप्लेन करते हैं। तो बेसिक बेसिक चीज़ें, ऐसा कोई बहुत टफ नहीं बता रहा हूँ मैं, बहुत ही बेसिक सी चीज़ें बता रहा हूँ और आराम से इसको आप करेंगे हो जाएगा, बिल्कुल परेशान नहीं होना है, बेसिक सी चीज़ें हैं, ठीक है। और इसको हम बहुत बार इस्तेमाल कर चुके हैं, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप में से बहुत सारे बच्चे इसको जानते भी हैं ऑलरेडी। जो नहीं जानते हैं वो ध्यान से पढ़ लें, ध्यान से देख लें, हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसको समझने के लिए आप ऐसा भी समझ सकते हैं, यहाँ पर इसको एक चित्र बना सकते हैं इसका कि आई क्रॉस जो हम कर रहे हैं ये आई एक्सिस, आई एक्स एक्सिस है, आई है, इसको मैं जे मान लेता हूँ, इसको मैं जेड एक्सिस है तो के मान लेता हूँ। अब सिंपल सिंपल सा तीनों के बीच में एक दूसरे के सापेक्ष 90 डिग्री है, तीनों एक दूसरे से लंबवत हैं। तो जब मैं जे से आई से जे की तरफ जाऊंगा तो के प्राप्त हो रहा है बाहर की तरफ, ये के जो है यहाँ नहीं है, के जो है ये पेन है बाहर की तरफ, बोर्ड के बाहर, ठीक है, क्योंकि मैं बोर्ड के बाहर लाइन नहीं खींच पाऊंगा तो बोर्ड पर ही खींच रहा हूँ ये, लेकिन आपको मान के चलना है कि एक्स वाई जेड एक्सिस है ये, X Y and Z axis है। तो जब मैं घूमूंगा तो के मिल रहा है, जे से के के घूमूंगा तो आई मिलेगा, देख लीजिए जे जे से जे है और के कहाँ है हमने बताया बाहर है, ये इधर नहीं है, बाहर है एक्चुअली। तो जे से इधर घूमूंगा तो अंगूठा क्या बता रहा है ये, और जे जे से सॉरी जेड से मैं एक्स की तरफ घूमूंगा, जेड क्या है बाहर की तरफ, जेड क्या है बाहर की तरफ, तो बाहर से मुझे किधर घूमना है एक्स की तरफ, तो बाहर से मैं एक्स की तरफ घूमूंगा तो अंगूठा ऊपर की तरफ मतलब वाई मिलेगा, अर्थात के से आई की तरफ आऊंगा तो क्या मिलेगा जे, तो के से आई आया मुझे क्या मिला है जे। तो सिंपल सी चीज़ है। लेकिन इसका उल्टा अगर मैं चलूँ, इसका उल्टा जैसे आई क्रॉस के किया है मैंने, तो आई क्रॉस के करूँ मतलब आई से के की तरफ अगर मैं आऊँ, आई से के की तरफ आऊँगा तो देखो हाथ दाहिना ही यूज करना है, आई कहाँ है इधर, के कहाँ है बाहर, ठीक है, आई से जे आना है, सॉरी आई से के आना है। तो जब मैं आई से के आ रहा हूं तो ये आई से के हाथ ऐसे ही रखना पड़ेगा ना, इधर थोड़ी घुमाऊंगा, तो ये फिर तो जे क्रॉस सॉरी के क्रॉस आई हो जाएगा। हमें आई क्रॉस के करना है, तो आई से जब मैं के की तरफ मतलब बाहर की तरफ, ये है आई और बाहर है क्या, के, ठीक है, या बोल सकते हैं जेड और एक्स। तो एक्स से जब मैं जेड की तरफ घूमा, ये इतना घूमा 90 डिग्री, देखो इधर था वहां था और ये घूम के ऐसे हो गया 90 डिग्री घूमा, तो मेरे अंगूठा नीचे की तरफ मतलब माइनस वाई एक्सिस को दिखा रहा है, और माइनस वाई को हम दिखाएंगे माइनस जे के साथ, तो आप देख सकते हैं माइनस जे है। इसी प्रकार सभी के लिए सत्य है, आप करके देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं, प्रूफ कर सकते हैं इसका। क्लियर है ना? <clears throat> तो बेसिक बेसिक सी चीज़ें जो है क्रॉस में ये आपको समझ में आ रही है। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, जितना कुछ मैं आज इस लेक्चर में पढ़ा रहा हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ऐसी चीज़ है जो हम कंटिन्यू यूज़ करेंगे आगे आने वाले लेक्चर्स में। तो अभी जो मैं बताने वाला हूँ वो क्रॉस है और उसका दो तरीका बताऊंगा, मेथड नंबर वन और मेथड नंबर टू। तो let's say कि ए एक सदिश है और ये दे रखा है हमें, मान लीजिए ए आई कैप या ए वन आई कैप ले लेते हैं, plus B one J cap plus C one K cap. इसी प्रकार से बी जो है वो दूसरी सदिश है जिसको मैं ले लेता हूँ A two I cap plus B two J cap plus C two K cap. इस प्रकार से अगर मुझे ए और बी का क्रॉस करना है, अब यहाँ पर जो रियल एग्जाम्पल है, जो वास्तविकता है वहां आते हैं, जहां पर हमें प्रयोग करना है। अगर मुझे इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट लेना है, अर्थात मुझे ए क्रॉस बी अगर चाहिए तो क्या आएगा, क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि क्या आएगा, कैसे निकालेंगे, किस प्रकार से हमारा आंसर आएगा। तो आइए करके देखते हैं। तो पहला तरीका तो यह है कि ए क्रॉस बी अगर मैं करूंगा तो मेथड नंबर वन इस्तेमाल कर रहा हूं मैं, याद रखिएगा मैं इसको जो बोल रहा हूं वो उस पर ध्यान रखिएगा कि मेथड नंबर वन बोल रहा हूं मैं इसको। तो फर्स्ट मेथड जो है उसको इस्तेमाल करते हुए मैं आगे बढ़ रहा हूं। तो जब मैं ए क्रॉस करूंगा बी तो आप देखेंगे पहले मैं ए लिख लेता हूं, मतलब A one I cap plus B one J cap plus C one K cap. ध्यान यही रखना, गलत हो जाएगा अगर ध्यान नहीं दोगे तो। यहाँ पर क्रॉस लगाएंगे, अब बी का मान रखूंगा मैं, बी का मान रखूंगा, बी का मान कितना बेटा, A two I cap plus B two J cap plus C two K cap. अब फिर से मैं इसका ब्रैकेट किया। अब पहली चीज तो यह है कि ए वन का गुणा होगा उन सब के साथ, फिर बी वन का गुणा होगा उन सब के साथ, फिर सी वन का गुणा होगा उनके सब के साथ। तो देखिएगा कैसे होगा। तो ध्यान से, पहले ए वन का मैं गुणा कर रहा हूं इनके साथ, तो ए वन का गुणा ए टू और आई कैप आई कैप, तो A one A two I cap का गुणा हो रहा है आई कैप के साथ, मतलब आई कैप क्रॉस हो जाएगा आई कैप, क्रॉस है, डॉट नहीं लगाएंगे। फिर प्लस का चिन्ह यहां लगा है, यहां पर प्लस का चिन्ह। अब ए वन का होगा बी टू के साथ, तो यह जाएगा ए वन बी टू, ध्यान से देखिएगा, A one B two I cross J, आई क्रॉस जे, ठीक है। फिर होगा प्लस चिन्ह लगा है, बिल्कुल प्लस लगा देंगे, अगर माइनस होता तो मैं माइनस लगाता। ए वन का सी टू के साथ करेंगे तो यह आ जाएगा ए वन सी टू और I cross J cap, sorry K cap. ये हो गया ए वन का एक पद का गुणा। इसी प्रकार से बी वन का करना है इन तीनों के साथ, फिर सी वन का करना है इन तीनों के साथ। क्लियर है? तो आइए स्टार्ट करते हैं और फटाफट से करते हुए चल रहे हैं। बी वन का करेंगे ए टू के साथ, ये हो जाएगा बी वन ए टू, ये जे कैप है और ये आई कैप, तो मतलब जे क्रॉस आई कैप। याद रखिएगा कि इसका उल्टा मत नहीं, उल्टा नहीं लिख सकते कि पहले मैं इसका लिख लूं फिर इसका लिखे क्रॉस, नहीं, पहले इसका गिनती को मैं आगे पीछे कर सकता हूं, लेकिन जो दिशा बता रहा है उसका ऑर्डर नहीं बदल सकते हम। यहां पर जे क्रॉस आई हुआ है, याद रखिएगा, आई क्रॉस जे उसको नहीं लिख सकता मैं कि जे क्रॉस आई लिखा है तो उसको मैं आई क्रॉस जे लिख लूं, नहीं लिख सकते बेटा, ठीक है। Plus B one B two J cap और जे कैप, ठीक है, तो जे कैप का क्रॉस हो रहा है जे कैप के साथ, प्लस बी वन का सी टू के साथ, तो यह आ जाएगा बी वन सी टू और जे कैप है तो जे कैप और क्रॉस लग रहा है के कैप के साथ, ये ठीक है। फिर अब प्लस होगा यहां पर, प्लस सी वन करेंगे किसके साथ, ए टू के साथ, सी वन ए टू ये क्या है, के कैप, किसके साथ हो रहा है, आई कैप के साथ, तो क्रॉस लगेगा I cap, plus C one का बी टू के साथ, तो सी वन बी टू और ये है के कैप, हो किसके रहा है साथ है, जे कैप के साथ, प्लस सी वन का सी टू के साथ, तो C one C two K cap का गुणा हुआ के कैप के साथ। अब एक चीज़ आप जानते हो कि I cross I, J cross J और के क्रॉस के कितना होता है, zero. I cross I, J cross J, K cross K, zero zero zero, तो जीरो कर लेंगे, अर्थात कुछ चीज़ें हमें जीरो प्राप्त हो रही हैं। इसको मैं दूसरा तरीका भी करके दिखाऊंगा, फिलहाल मैं चाहता हूं कि आप देखें। तो ये वाला पद क्या हो जाएगा बेटा, जीरो, ठीक है, जे क्रॉस जे जहां होगा वो भी जीरो होगा, जैसे ये जे क्रॉस जे है ये भी जीरो, और के क्रॉस के जहां है ये भी जीरो, ठीक है। अब देख लीजिएगा मैं जो बता रहा हूँ उसको, ये हो गया, इसको अब एक बार फिर से फिल्टर करके हम आगे चलेंगे। आगे अभी कुछ इसका ज्यामितीय अर्थ वगैरह मैं बताऊंगा, फिलहाल इसको थोड़ा सा आगे लेके चलते हैं। तो जब मैं इसको आगे बढ़ाऊंगा तो आप देख सकते हैं हमारे पास क्या बचा है। अच्छा, कुछ चीज़ें और कर लेते हैं। आई क्रॉस जे है, आई से जे की तरफ जाएंगे तो क्या मिलेगा, के, क्योंकि आई से जे, आई से जे जाएंगे तो के, जे से अगर आई आएंगे तो माइनस के, ठीक है। तो आई से जे गए हैं तो यहां पर जो मिलेगा हमें, यहां पर जो मिलेगा वो मिलेगा बेटा के कैप। ध्यान से देखिएगा क्या मिलेगा, के कैप मिलेगा। अच्छा, आई से के गए हैं, आई से के मतलब आई से के आ रहा हूं, माइनस जे मिलेगा उल्टा, क्योंकि दिशा ये है हमारे इधर, देख लीजिए आई से के जाएंगे तो माइनस जे मिलेगा, तो हम आई से के जा रहे हैं, अर्थात यहां पर क्या प्राप्त होगा, माइनस जे कैप, ठीक है। अच्छा, ये ये मैग्नीट्यूड इसका वही है, ठीक है, मैग्नीट्यूड पर फर्क नहीं है, बस दिशा पर फर्क। जे से आई की तरफ आ रहे हैं, देखो जे से आई की तरफ आएंगे तो माइनस के प्राप्त होगा, जे से आई आएंगे तो माइनस के प्राप्त होगा, लिख रखा है। तो जे से आई हमें आना है तो क्या प्राप्त होगा बेटा, माइनस के कैप।
फिर मुझे जे से के जाना है। अब मैं जे से के जाऊँगा तो मुझे आई कैप मिलेगा, देख लो। जे से के जाऊँगा, जे क्रॉस के आई कैप मिलेगा, तो आई कैप लिख लेंगे इसको। ये क्या है, आई कैप। ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिए, हर एक स्टेप को कर रहे हैं। के से आई आएँगे, देखो के से आई आना है, के कैप, के क्रॉस आई करेंगे तो जे मिलेगा पॉजिटिव। देखो के से आई आएँगे तो ठीक है जे मिलेगा मुझे। तो यहां पर क्या मिला मुझे, जे मिला, जे कैप। यहां पर के से जे जा रहे हैं, उल्टा के से जे जाएंगे माइनस आई मिलेगा। देख लीजिए के से जे जाएंगे तो माइनस आई मिलेगा, लिखा है, तो ये आ जाएगा माइनस आई कैप के, और बस हो गया। तो हमारे पास अब देखो पहले कितने थे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ स्टेप थे। नौ में से तीन जीरो हो गए, छः बचे। छः स्टेप को लिख लेते हैं, एक एक करके लिखते हैं। ये क्या है, A one B two K cap. ध्यान से देखिएगा, A one B two K cap. फिर के कैप वाला एक आगे है, लेकिन ठीक है मैं अभी इसको लिख लेता हूं। प्लस, ये प्लस है क्या माइनस, ये माइनस है तो माइनस और प्लस कितना हो जाएगा, माइनस प्लस माइनस, तो ये minus A one C two हो जाएगा, minus A one C two, और क्या बचेगा, जे कैप, ठीक बचेगा, ठीक है। फिर क्या है, आगे माइनस चिन्ह आ जाएगा क्योंकि प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, बी वन ए टू, तो minus B one A two, और क्या है बेटा, दिशा क्या है, के कैप, क्लियर है ना। आगे चलेंगे तो बी वन सी टू है और आई कैप है, मतलब धनात्मक है, मतलब आ जाएगा हमारा पास बी वन सी टू और आई कैप। फिर आगे बढ़ेंगे तो यहां आएगा C one A two J cap, plus का ही है, ठीक है, और यहां प्राप्त हो रहा है बेटा C one B two minus के साथ, तो इसके वजह से सी वन बी टू और यह आ जाएगा आई कैप। अब जो आई कैप वाले हैं उनको एक तरफ, जे कैप वाले एक तरफ, के कैप वाले एक तरफ, ये जे कैप है, ठीक है। तो जे कैप, आई कैप और के कैप को एक साथ लिख लेते हैं फटाफट से, धीरे धीरे करते हैं, कोई बेसिक सी चीज़ है, इसमें इसमें बहुत ऐसे कठिन वाली चीज़ें हम नहीं पढ़ रहे हैं। तो इसको एक बार लिखते हैं, अरेंज करते हैं। तो आई कैप वाला मैं पहले लिख लेता हूं। तो आई कैप वाला क्या है, ये B one C two I cap, ये मैं ए क्रॉस बी किया था जिसका रिजल्ट अब आ रहा है हमारे पास। पहले मैं इसको लिख लेता हूं आई कैप वाले को। तो दो आई कैप का है, दो जे कैप का और दो के कैप के पद हैं, आप देख सकते हैं। आई कैप का यहां पर देख सकते हैं, ये है B one C two, B one C two, ठीक है, आई कैप। फिर क्या है, minus C one B two, तो minus C one B two I cap, clear है। फिर मैं जे कैप का लिख लेता हूं, पहले धनात्मक वाला फिर ऋणात्मक वाला। धनात्मक वाला कहां है, ये C one A two J cap लिखा है, C one A two J cap, clear है। इसके बाद है minus A one C two J cap, ठीक है। अच्छा, इसके बाद A one B two K cap और फिर minus B one A two K cap, तो A one B two K cap, Minus B one A two K cap. देख लीजिए, minus B one A two K cap. Clear है? सारा आ गया, छः के छः पद आ गए, one two three four five six. I cap I cap common ले लीजिए, आई कैप कॉमन लेंगे तो यहाँ पर बचेगा B one C two minus C one B two. यहाँ पर प्लस जे कैप कॉमन ले लीजिए तो ये बचेगा, सॉरी ये बचेगा सी वन ए टू और माइनस बचेगा ए वन सी टू। यहाँ पर प्लस के कैप कॉमन ले लीजिए तो इसको सी वन लिख लेते हैं साफ साफ, तो यहाँ आ जाएगा, कॉमन ले लिया तो ये बचेगा A one B two minus B one A two. Clear है? तो ये हमारा आंसर है एक्चुअली अब, ठीक है, ए क्रॉस बी हमें प्राप्त हो रहा है, ठीक है। आप चाहें तो अगर मैं इसको यहाँ लिखना चाहूँ, इसको वहाँ लिखना चाहूँ तो माइनस चिन्ह कॉमन ले सकता हूँ, तो माइनस जे कैप और ये ही आ जाएगा। तो इसको कई बार ऐसे लिखते हैं हम, तो ए क्रॉस बी मैं इसलिए दिखा रहा हूँ, ये फर्स्ट प्रोसेस के बाद दूसरा प्रोसेस जरूरी है, तो दूसरे प्रोसेस की तरफ ही इसको लिखते हैं B one C two minus C one B two. यहाँ पर मैं माइनस जे कैप ले लेता हूँ, माइनस चिन्ह कॉमन लूँगा तो जो प्लस वाला है वो माइनस, जो माइनस वाला है वो प्लस बन जाएगा, अर्थात ये पहले आ जाएगा A one C two minus हो जाएगा सी वन ए टू, ठीक है। और इसको प्लस ही रखते हैं, क्यों कर रहा हूँ मैं ये आपको दिखाता हूँ मैं अभी। ये हो जाएगा A one B two minus B one A two, clear है। और ये हमारा आंसर है, ये बोल लीजिए या ये बोल लीजिए, दोनों एक ही है, ठीक है। इसमें मैंने कुछ ज़्यादा किया नहीं, बस माइनस चिन्ह बाहर ले लिया है, एक माइनस ले लिया बाहर, माइनस यहाँ से कॉमन ले लो, माइनस कॉमन ले लिया माइनस वन, तो माइनस वन कॉमन ले लिया तो ये माइनस इसमें आ जाएगा और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, क्लियर है। इसका फिर से माइनस अंदर भेज दो तो ये minus A one C two हो जाएगा, ये देखो, और ये प्लस हो जाएगा सी वन ए टू, ये देख लीजिए, ठीक है, ऐसे। अब मैं आपको दिखाता हूं सेकंड मेथड, इससे आसान और जल्दी होगा, ठीक है। सेकंड मेथड, तो सेकंड मेथड क्या है बेटा? सेकंड मेथड, मेथड कहता है कि जब आप ए क्रॉस बी कर रहे हैं तो ध्यान से देखिए, शारीरिक वाला मेथड है, जितना बच्चों को पता है अच्छी बात है, नहीं पता है तो देखिए। सबसे पहले क्योंकि हम देख सकते हैं कि ए और बी को क्रॉस करना है, I cap J cap K cap, I cap J cap K cap दोनों में है, तो यहां पर हम लिख लेते हैं आई कैप, यहां पर थोड़ा दूर गैप करके जे कैप, फिर के कैप। शारीरिक है ये, ठीक है, कक्षा ग्यारहवीं में पढ़ाया जाता है, अगर आपने पढ़ा है। आई कैप जे कैप फिर के कैप।
साड़ी के दोनों डंडियाँ बराबर रखते हैं। अब ए से बी क्योंकि मुझे जाना है तो पहले ए के सभी गुणांकों को लिख लेंगे। आई का जो गुणांक है उसको नीचे, आई आई कैप के नीचे लिखेंगे ए वन, बी कैप के नीचे लिखेंगे बी टू और इसके नीचे लिखेंगे सी वन। ठीक है, तो ये ए वन, बी वन और सी वन आ गया। अब मैं बी के गुणांकों को लिखूंगा A two B two C two, तो ये हो जाएगा A two B two C two. अब इसको करने के लिए आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। सबसे पहले मैं आई कैप लिखूंगा। आई कैप, आई कैप जब लूंगा मैं तो आई कैप के नीचे और आई कैप के सामने, इसको, इसको बोलते हैं कॉलम, स्तंभ बोलते हैं, इसको पंक्ति बोलते हैं। तो पंक्ति और स्तंभ में चीज़ों को नहीं लेंगे, बाकी जो बच गया मतलब ये चार बच गया, अर्थात इन चारों के बीच में गुणा होगा। ध्यान रखिएगा मैं कैसे बता रहा हूँ। तो इसको मैं अभी ऐसे दिखा रहा हूँ कि जब मैं आई लूँगा तो ये और ये बंद हो जाएगा, ये चार बचेंगे, इनके बीच में गुणा होगा। तो कैसे मैं कर रहा हूँ देखिए, आई कैप, ठीक है, ब्रैकेट लगाइए। अभी देखिए यही आंसर मिलेगा। बी वन से सी वन की तरफ जाइए और बी टू से सी वन की तरफ जाइए, ये गुणा है। लेकिन एक गुणा करने के बाद जब आप बी वन से सी वन करेंगे, ये पहला है, बी वन से सी वन आपको ऊपर से नीचे आना है, फिर नीचे से ऊपर जाना है। तो बी वन से सी वन तो मतलब आ जाएगा B one, sorry B one से सी टू, तो बी वन सी टू आ जाएगा। फिर दूसरा करने से पहले, दूसरा पद करने से पहले माइनस चिन्ह लगता है, माइनस चिन्ह बीच में लगाएंगे B two C one, bracket बंद, एक हो गया। देखिए ये आ गया क्या, B one C two minus C one B two, देखो सी वन बी टू आ रहा है ना, आ गया, फर्स्ट पद आ गया, देखो एक बार में आया, ठीक है। अब जब हम देखो आई कैप हो गया ना, तो मतलब ये मैंने चिन्ह लगाया था सिर्फ आपको समझाने के लिए, इसको आपको लगाना नहीं है यहाँ पर, आपको बस अपने दिमाग में ही रखना है, ठीक। अच्छा, अब मुझे, अब मुझे बेटा जे को लेना है, तो जब देखो इसको ऐसा लेते हैं कि प्लस माइनस प्लस, ठीक है, प्लस माइनस प्लस, ठीक है, और ए, ए, एक तरफ से चलेंगे तो एक प्लस के बाद दूसरा माइनस होना चाहिए, तो plus minus plus minus plus minus plus minus plus. तो अब देखेंगे हर जगह से प्लस में, ये प्लस है तो इसके दोनों तरफ माइनस होना चाहिए, तो प्लस है, अगर इसको मैंने प्लस बोला है, इसको अगर मैंने यहाँ प्लस बोला है तो ये माइनस होगा, ये प्लस होगा, ये माइनस होना चाहिए, ये प्लस होना चाहिए, ये माइनस होना चाहिए, ये प्लस होना चाहिए, ये माइनस होना चाहिए, ये प्लस। चाहे आप इधर से आके देख लीजिए, चाहे इधर से आके देख लीजिए, चाहे इधर से आके देख लीजिए, चाहे इधर से इधर से इधर चले जाइए, फिर इधर आइए, फिर इधर, plus minus plus minus plus minus plus minus plus, या plus minus plus minus plus minus, और यहाँ पर भी देखें minus plus minus plus minus minus plus, मतलब एक प्लस के बाद दूसरा माइनस, उसके बाद फिर प्लस, उसके बाद फिर माइनस। एक प्लस के दोनों चारों तरफ माइनस ही होगा, प्लस के तरफ बगल में माइनस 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 माइनस, एक माइनस के चारों तरफ प्लस ही आएगा, तो माइनस है तो प्लस प्लस प्लस। तो देख सकते हैं एक वस्त, एक जो है प्लस फिर माइनस फिर प्लस फिर माइनस, इस तरह से ऑर्डर है। तो जो जे है वो माइनस के साथ है, जो जे का ऑर्डर आता है वो आप देख सकते हैं। ये प्लस माइनस आपको लिखना नहीं, दिमाग में रखना है, लेकिन मैंने यहां लगा दिया। तो माइनस जे कैप, ये पद मैंने इसीलिए लिया था, माइनस चिन्ह इसीलिए कॉमन लिया था ताकि मुझे जब मैं ये वाला मेथड करूं तो आपको डायरेक्ट ये वाला मेथड दिख जाए। तो जे लिया, तो जब मैं जे लूंगा तो ये वाला और ये वाला पंक्ति खत्म और इसके सामने वाला खत्म। अब क्या बचा, ये बचा है। तो क्योंकि मैंने जे ले लिया है, पहले ही जे लिया है, तो अब मुझे ए वन से सी टू की तरफ जाना चाहिए या ए टू से सी वन की तरफ? हाँ, माइनस जे ले लेंगे तो फिर से अब ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर, तो ए वन से सी टू जाइए, बचा कौन, ये बचा, तो क्रॉस गुणा करना है, ए वन सी टू करिए, करिए। फिर दूसरा गुणा करने से पहले ए टू सी वन करने से पहले मुझे क्या लगाना पड़ेगा, माइनस। देखिए मिल रहा है क्या, A one C two minus A two, A two C one मिल रहा है, या सी वन ए टू मिल रहा है ना, ठीक है। इसमें तो गुणा आगे पीछे कर सकते हैं, सी वन ए टू लिखा है तो ए टू सी वन लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, के किस पे आ रहा है, प्लस पे। के किस पे आ रहा है बेटा, प्लस पॉइंट पर आ रहा है, प्लस पे आ रहा है, तो देख सकते हैं। तो यहां पर हम चिन्ह लेके चलेंगे क्या, प्लस, प्लस ले लेंगे के कैप। अब देखिए गुणा, तो जब मैं के लूंगा तो ये सामने का कट जाएगा, ये कट जाएगा, बचा हुआ चार है, इनमें गुणा होगा, यहां से यहां होगा या यहां से यहां होगा। तो हाँ देखिए क्या हो रहा है, ए वन से हुआ है बी टू की तरफ, मतलब हर बार ऊपर से नीचे फिर नीचे से ऊपर। तो ऊपर से नीचे करिए A one B two, minus करेंगे नीचे से ऊपर ए टू बी वन, खत्म, ये आंसर है। ठीक है, ये आपको समझने के लिए मैं इसमें लगा देता हूं लाइन, लेकिन लाइन नहीं लगाना है इसमें, प्लस माइनस जो मैंने लगाई है समझाने के लिए, हालांकि लगाना नहीं है आपको, बस दिमाग में ही रखना है। ठीक है, plus minus plus minus plus minus इस तरह से चलता है। तो बेसिक सी चीज़ है, और देख सकते हैं कि जिसको करने में मुझे एक पेज से ज़्यादा लगा उसको मैंने एक लाइन में कर दिया। तो this is the smart method. Second method जो है आपको करना है, इस पर थोड़ी सी प्रैक्टिस आपको और करनी है और बेसिक बेसिक से क्वेश्चन इस तरह के लगाने हैं। कहीं भी आप ढूंढ सकते हैं, दो एग्जाम्पल्स लीजिए, तीन एग्जाम्पल्स लीजिए, उनका क्रॉस प्रोडक्ट निकाल के देखिए। आपको ये मेथड करना है, ये मेथड करना है, करके देखिए, दोनों से करिए। ठीक है, एग्जाम्पल्स हम अभी और करेंगे। थोड़ा सा दो सदिशों का जो सदिश गुणनफल है उसका ज्यामितीय अर्थ समझते हैं। ज्यामितीय अर्थ मतलब कि जो ज्योमेट्रिक, जो हम आकृतियां देखते हैं, ज्योमेट्रिकल आकृतियां जो देखते हैं, जो शेप्स देखते हैं, उनकी बात कर लेते हैं थोड़ा सा। जैसे मैं एक समांतर चतुर्भुज का अगर मुझे क्षेत्रफल निकालना है तो मैं निकाल सकता हूं, एक त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालना है तो मैं निकाल सकता हूं, एक चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालना है तो मैं निकाल सकता हूं। तो बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं, आइए देखते हैं फटाफट से। करें क्या? हाँ जी, कर लें क्या? <laughs> आइए तो ये समांतर चतुर्भुज बनाने में थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको कि समांतर चतुर्भुज जैसा ही लगे, ठीक है। मैं कोशिश किया हूँ कि समांतर चतुर्भुज जैसा लगे और लग भी रहा है। वैसे इसका नाम आपको रखना है ए बी सी डी रख सकते हैं। इसमें दो सदिश है हमारे पास, क्योंकि एट the end हम दो सदिश ही निकाल रहे हैं। तो लेट्स से कि ये ओरिजिन पॉइंट है, स्टार्टिंग पॉइंट है, एक सदिश ये है और एक सदिश ये है, इस प्रकार से। दोनों के बीच में कुछ ना कुछ कोण है, आप देख सकते हैं। दोनों के बीच में कुछ ना कुछ कोण है, ये कोण भी आप देख सकते हैं, कोण थीटा मैं बोल लेता हूँ। यहाँ पर एक विकर्ण मान लेते हैं। अच्छा, ये वही है चतुर्भुज जैसा नियम है जोड़ने का ना, वही इस सदिश का ये प्रतिरूप है और इस सदिश का ये प्रतिरूप यहाँ है, जैसे मैंने आपको चतुर्भुज नियम में, समांतर चतुर्भुज नियम में बताया था, वैसा सही कुछ है। लेकिन इसका मुझे क्षेत्रफल अगर निकालना है तो मैं बहुत ही आसानी से निकाल सकता हूँ, और कैसे निकालूंगा उसको देखते हैं। अब देखो तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि एक विकर्ण खींच लेता हूँ। दो सदिशों को जो मिलाने वाला पॉइंट है वहां नहीं खींचेंगे, शीर्ष से शीर्ष तक का दोनों के शीर्ष को मिला लेते हैं एक बार। तो दोनों को शीर्षों को मिलाते हुए एक लाइन जो कि ये विकर्ण कहलाएगा, इसका ये विकर्ण खींच लेते हैं, ठीक है। ये विकर्ण है हमारा, इसके लिए इस चतुर्भुज का ये विकर्ण है, ठीक है, इसको विकर्ण बोलते हैं। एक विकर्ण और खींच सकते हैं, ये वाला। समांतर चतुर्भुज के दोनों विकर्ण असमान होते हैं, ये याद रखिएगा। अगर मैं समांतर चतुर्भुज बोल रहा हूँ, ठीक है, अगर मैं बोलूँ आयत का तो आयत का बराबर होगा दोनों विकर्ण, वर्ग का दोनों विकर्ण बराबर होता है, ठीक है, लेकिन समांतर चतुर्भुज का समान नहीं होता है, असमान विकर्ण होते हैं। भुजाएं एक दूसरे के समांतर होती हैं, कोण भी बराबर नहीं होते हैं और विकर्ण भी बराबर नहीं होते हैं। तो ये विकर्ण हो गया, और यहाँ पर मैं इस पॉइंट से नीचे लंब डाल देता हूँ। डाल दूं क्या? अरे बोलो तो डाल दें, कर दें <laughs> कर दें क्या? तो लंब डाल लीजिए आप। इसको सदिश ए बोल लेते हैं, ठीक है, इसको सदिश बी बोल लेते हैं इस प्रकार से। तो ए क्रॉस बी करिए या बी क्रॉस ए करिए, आप मर्जी है आपकी। यहाँ पर एक लंब डाल लिया, इस पॉइंट को कुछ नाम ले लीजिए, ठीक है। चलिए इसको मैं ए, इसको मैं बी, इसको मैं सी, इसको मैं डी, इसको मैं ई, इस तरह से नाम दे देता हूँ, ठीक। अब मैं अगर देखूँ तो एक त्रिभुज बन रहा है बेटा। कौन सा त्रिभुज बन रहा है? माफ़ करिएगा, यहाँ पर लंब वंब डालने की जरूरत नहीं है वैसे, छोड़िए।
लंबा ऐसे डालना है, लेकिन ठीक है। अब मुझे एक चीज़ दिख रहा है कि दो त्रिभुज बन रहे हैं, पहला एक त्रिभुज ये बन रहा है, दूसरा त्रिभुज ये बन रहा है, और दोनों बराबर हैं आपस में। देख लीजिए दोनों एक ही जैसे हैं। जैसे मैं यहाँ से अगर इसको काट करके, ऐसे मेरे पास अगर चाकू हो, इसको काटूं और इसको उठा करके पलट के इस पे रख दूं तो सी बिंदु को रखूंगा तो ए पॉइंट पे आ जाएगा और ये पूरा का पूरा इसको ढक लेगा। इसको काट कटा हुआ जो पार्ट है इसको उठा के इस पे रखूंगा तो एकदम पूरा ढक जाएगा, अर्थात दोनों एक दूसरे के बराबर पार्ट है। मतलब दो त्रिभुज हैं तो एक त्रिभुज का अगर मुझे क्षेत्रफल मिल जाए तो दूसरे त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल सकता हूं कि नहीं? निकाल सकता हूं भैया, निकाल सकता हूं, ठीक है। नहीं निकाल पाऊंगा, निकाल लूंगा। अच्छा, ये त्रिभुज का आधार है, ये क्या है? ऊंचाई है एक तरह की, है कि नहीं? ऊंचाई है। ऊंचाई कैसे देखेंगे तो बी की जो ऊंचाई है आपको देखना है। बी की ऊंचाई कितनी है? ए से। बी की ऊंचाई क्या है? एक्चुअली बी की जब ऊंचाई देखूंगा तो बी का लंब मुझे देखना है, तो बी सदिश ये है, इसका लंब देखूंगा तो सिंपल सी बात है। अब मैं डालता हूं यहां पर ये, तो अगर आप देखेंगे तो ये बी साइन थीटा, देखिए है कि नहीं? अरे है कि नहीं भैया? तो ये बी साइन थीटा है ऊंचाई। तो अगर मुझे इस त्रिभुज का, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल लिखना है तो मैं क्या लिखूंगा? आधार गुणे ऊंचाई। आधार कितना है? ए है, पूरा पूरा ए है ये, ठीक है। यहां से इस त्रिभुज को देख रहे हैं हम, इस त्रिभुज को नहीं देखें छोटे से। ऊंचाई कितनी है? ऊंचाई एक्चुअली बी का कंपोनेंट आ रहा है, बी का पार्ट है, तो ए बी ये मैं लिखूंगा या ए बी साइन थीटा। अगर देखो तो ए पूरा का पूरा, ए का पूरा का पूरा मैग्नीट्यूड लूंगा, मैग्नीट्यूड ऑफ ए इस दिशा में, क्योंकि इसमें पूरी सदिश का है, पूरा सदिश का पार्ट है। यहां पर पूरे सदिश ऐसे नहीं आ रहा है, ठीक है, इसका घटक आएगा ऊंचाई में। मेरे कहने का मतलब आधार तो पूरा है ए, आधार तो पूरा है, तो त्रिभुज जो है, त्रिभुज अगर मैं बात करूं ए बी डी का क्षेत्रफल अगर मुझे लिखना है, त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल, देखो हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल। तो मैं इसको ऐसा कर सकता हूं, मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, समांतर, ठीक है, समांतर चतुर्भुज A B C D, sorry D का क्षेत्रफल जो है, अगर मैं दिखाऊं आपको, अगर मुझे ये निकालना है तो आप इस प्रकार से लिख सकता हूं मैं कि ऐसा, इसको आप शॉर्टकट में लिख रहा हूं, समांतर चतुर्भुज, चतुर्भुज का अगर मैं क्षेत्रफल लिखूं तो ये बराबर है दो गुना, ठीक है, दो गुना त्रिभुज ए बी डी का क्षेत्रफल के। अगर मैं ए बी डी का क्षेत्रफल निकाल को दो से गुणा कर दूं, क्योंकि दो पार्ट है ना, जितना ये होगा क्षेत्रफल इसका उतना इसका होगा इस पार्ट का, ठीक है, तो इसका दो गुना आ जाएगा। अच्छा, तो समांतर चतुर्भुज का जो क्षेत्रफल है अगर मैं देखूं तो दो गुना आ रहा है त्रिभुज ए बी डी। तो त्रिभुज ए बी डी में देखूं तो त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है बेटा? त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है आधार गुणे ऊंचाई डिवाइड बाय टू। एक बटा दो, एक बटा दो आधार गुणे ऊंचाई, सही है? अरे सही है क्या? जिसको मैं लिखूं तो ये एक बटा दो से एक बटा दो कट जाएगा, मतलब आधार गुणे ऊंचाई, ठीक है, आधार गुणे ऊंचाई प्राप्त होगी। ऊंचाई कितना प्राप्त हो रही है? बी साइन थीटा, देख लीजिए ये बी साइन थीटा है और आधार कितना है? आधार ए है, तो ये आ जाएगा दो से दो कट गया, आधार जो है, ठीक है, या इसको मैं लिख लूं अब एक बार, आधार जो है वो है मॉड ऑफ ए, मतलब पूरा का पूरा ए और गुणे में क्या लिखा है बेटा? बी साइन थीटा। ऊंचाई जो है वो क्या है? बी साइन थीटा। अब आप इसको देखें तो दो से दो कट गया, हमारे पास मॉड ऑफ ए को क्या लिख सकते हैं? ए, तो ये आया ए, और क्रॉस का मतलब नहीं बन रहा है क्योंकि अब सदिश नहीं है, ठीक है, तो ए बी साइन थीटा। तो समांतर चतुर्भुज जो है, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल जो निकल के आया बेटा वो आप देख सकते हैं क्या आ रहा है, A B sine theta. A B sine theta कब होता है? हमारे पास सदिश क्या था? ए और बी, तो ए और बी बराबर ए बी साइन थीटा कब होता है? ये होता है जब ए क्रॉस बी होता है। <laughs> तो ए क्रॉस बी अगर मैं निकाल रहा हूं तो वो इसका मतलब समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल है, लेकिन इसका मैग्नीट्यूड आपको लेना है, याद रखिएगा, इसका आपको परिमाण लेना है, इसकी दिशा आपको नहीं लेनी है, साइन थीटा के साथ आप चलते हैं, ठीक है। फिलहाल आप मैग्नीट्यूड हटा दे रहे हैं। तो इस प्रकार से आप बेसिक बेसिक सी चीजें हैं जिसको आपको करनी है। अगर मुझे सिर्फ त्रिभुज का क्षेत्रफल लेना होता, जैसे त्रिभुज है त्रिभुज का क्षेत्रफल लिखता तो त्रिभुज का क्षेत्रफल आधार गुणे ऊंचाई, लेकिन एक बटा दो लगाता। तो इसी प्रकार से आपको दिखा दूं कि जो त्रिभुज का क्षेत्रफल है ये आप लिख सकते हैं एक बटा दो ए क्रॉस बी के साथ, लेकिन मॉड लगा लीजिएगा, दिशा नहीं होता क्षेत्रफल का इस तरह। तो क्षेत्रफल का फिर सदिश, एकांक सदिश हम ले लेते हैं, हालांकि इसको मॉड लगा लीजिएगा तभी आपका आंसर है। अब ये बेसिक बेसिक चीज़ें मैं आपको दिखा देता हूँ, हुई है पहले से, यहाँ पर लिखी हुई है, आप बस देख लीजिए, समझ लीजिए, बेसिक सी चीज़ें हैं। ओके, तो पहली चीज़ आप देख सकते हैं ये है दो सदिशों का सदिश गुणनफल सदैव तीनों सदिशों के तल के लंबवत एक सदिश होता है, जो कि आपको दिखाया था। ए क्रॉस बी करेंगे सी आएगा, ए क्रॉस बी, ठीक है, अर्थात सदिश बी और सी, ए और बी दोनों के लंबवत होगा। दो सदिशों का सदिश गुणनफल क्रमविनिमय नहीं होता है, मतलब A cross B, B cross A के बराबर नहीं होता है, बल्कि माइनस चिन्ह आ जाता है। तो आप देख सकते हैं ये आपको बता रखा है।
सदिश ए क्रॉस बी और बी क्रॉस ए परिणाम में समान किंतु दिशा में विपरीत होते हैं, ये भी आपको बता रखा है ऑलरेडी। आप देख सकते हैं बी क्रॉस ए करेंगे तो माइनस सी आ जाएगा, नीचे डायरेक्शन आ जाएगी, क्लियरली आपको समझा रखा है। जब सदिश गुणनफल करते हैं तो बंटन नियम का पालन करता है, अर्थात A cross B plus C अगर करना है तो ए क्रॉस बी कर लीजिए और ए क्रॉस सी कर लीजिए और दोनों को जोड़ दीजिए, आंसर जो है आपका सही आ जाएगा। दो सदिशों के सदिश गुणनफल की परिभाषा के अनुसार ए क्रॉस बी बराबर A B sine theta, N cap है, यहाँ पर एकांक सदिश लगाना पड़ता है, आप याद रखें, क्योंकि अगर सदिश के बराबर लिख रहे हैं तो अगर फिर परिमाण देखेंगे तो ए बी साइन थीटा आएगा। तो A B A cross B बराबर ए बी साइन थीटा, अर्थात थीटा बराबर sine inverse A cross B divide by A B. Important चीज है कुछ यहाँ पर कि अधिकतम मान कब होगा ए क्रॉस बी का, जब थीटा बराबर 90 डिग्री होगा, ठीक है, साइन थीटा बराबर थीटा बराबर 90 डिग्री तो साइन थीटा बराबर अधिकतम हो जाएगा, मतलब ए बी प्राप्त होगा। और इसका मतलब क्या है कि यदि सदिश लंबवत हैं तो उनका सदिश गुणनफल अधिकतम होगा, मतलब दोनों के बीच का अगर 90 डिग्री है दोनों सदिशों के बीच का तो मैक्सिमम मैग्नीट्यूड प्राप्त होगा ए बी। लेकिन अगर दोनों एक दूसरे के समांतर हैं तो आपको जीरो प्राप्त होगा, संरेखी प्राप्त होगा, ठीक है, संरेखी होगी चाहे वो समांतर हो या प्रतिसमांतर, क्योंकि थीटा बराबर जीरो डिग्री पर आपको जीरो पे मिलेगा साइन थीटा का मान और 180 पर भी जीरो मिलेगा। तो एक बार संरेखी इसको हम बोलते हैं क्योंकि एक ही रेखा में है, ठीक है, एक ही रेखा में इधर की तरफ हो या इधर की तरफ हो, तो ए क्रॉस बी करेंगे या एक, जैसे मान लीजिए ये ए है ये बी है, दोनों को क्रॉस करेंगे तो ए क्रॉस बी मैं करूंगा तो यहाँ पर आपको जो प्राप्त होगा जीरो प्राप्त होगा, क्योंकि थीटा इक्वल्स टू जीरो है, तो ये संरेखी कहलाएंगे। जब दो सदिशों का गुणनफल करने पर आंसर जीरो प्राप्त हो तो हम उनको क्या बोलते हैं बेटा, संरेखीय सदिश बोलते हैं। तो इस प्रकार से देख सकते हैं। और किसी सदिश का स्वयं के साथ सदिश गुणनफल स्वयं सदिश गुणनफल कहलाता है। मैंने आपको दिखा रखा था कि ए क्रॉस ए करेंगे तो जीरो आएगा एन कैप के साथ, जो कि जीरो सदिश है। जीरो का एकांक सदिश मैंने लिख दिया था शायद वहां पर, जीरो उसको सदिश लगा दीजिए बेटा, मैंने शायद एकांक सदिश लगा दिया था यहाँ पर, आ, बिल्कुल ये जीरो सदिश लगा लीजिए, माफ करिएगा, जीरो सदिश है ये, ठीक है, जीरो सदिश लगाइएगा, शून्य सदिश, ठीक है, इस प्रकार से। तो ये बात हो गई यहाँ तक। और ये चक्रीय गुणनखंड तो मैंने बता ही दिया था कि इस दिशा को हम प्लस लेंगे, इस दिशा को माइनस, आई जे के, इस तरह से आपको बना लेना है। और एकांक सदिश एन के लिए भी हमने आपको दिखा दिया था, ये जीरो आया था, जीरो जीरो जीरो, इसके लिए भी दिखा दिया था कि आई जे के करेंगे तो और उल्टा करेंगे तो माइनस के साथ आएगा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि यहाँ पर ऑलरेडी बनी बनाई है, जो कि मैंने अभी अभी पढ़ाया आपको, ये निकाल लीजिए। यहाँ पर ए वन बी वन और सी वन की जगह पर A X A Y A Z B X B Y B Z लिया है, ले सकते हैं, आपकी मर्जी है जैसा आप लेना चाहें कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप इसको याद रखें, ठीक है। नेक्स्ट आ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ए और बी के बीच अगर आपको लंबवत एकांक सदिश लिखना है, ए और बी के लंबवत कोई अगर सदिश आपको निकालना है जो कि एकांक सदिश हो, जो कि दिशा बताए सिर्फ, इसकी जरूरत हमें बहुत पड़ेगी भौतिक विज्ञान में।
जो, जैसे दो फोर्स दे रखे हैं, ठीक है, उनका परिणामी सदिश किधर आएगा, ठीक है, परिणामी रिजल्टेंट किधर आएगा, उसकी दिशा दिखानी है। तो दिशा दिखाने के लिए एकांक सदिश देखने की जरूरत होती है। तो अब एकांक सदिश प्लस भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है, तो plus minus A cross B कर लीजिए और उसका मॉड से डिवाइड कर लीजिए, तो ए बी साइन थीटा, ठीक है, A A B sine theta divide by A B sine theta आ जाएगा। तो यहाँ से सिर्फ साइन थीटा बचेगा क्योंकि मॉड ले रहे हैं, बाकी ए बी ए बी कट जाएगा। तो सिंपल देख सकते हैं ए और B divide by sine theta. और ये बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं, अब इसको पढ़ लेंगे आप, हो गया। कुछ होम, आ, कुछ प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन था, तो प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन में इसमें कुछ है नहीं ज़्यादा। अब एकांक सदिश निकालना है इसका, तो आपको एन कैप लिखना है इसका, एन कैप बराबर आपको क्या करना है, ए क्रॉस बी कर लेना है, ठीक है, प्लस माइनस कुछ आ सकता है, बटे में आपको ए क्रॉस बी कर लेना है और ये आपका आंसर आ जाएगा। फटाफट से इसको करिएगा, प्रैक्टिस करिएगा, अभी अभी दिखाया ना ये, तो प्रैक्टिस करिएगा, आएगा आपका आंसर, ठीक है। और इसके साथ साथ जैसे दे रखा है ए और बी और सी तीन है, तो आपको कह रहा है A plus B plus C पहले करिए, तो A plus B plus C करेंगे तो क्या आएगा, A plus B plus C जब मैं करूंगा, A plus B plus C करूंगा तो क्या प्राप्त होगा, तो देख लीजिए ए में बी जोड़ेंगे और सी जोड़ेंगे, तो ये आई है, ये माइनस आई है, ख़त्म हो गया, प्लस थ्री आई बचा, ठीक है। ये टू जे है, ये जे है, तो तीन जे हो गया, और माइनस तीन जे है तो जे आएगा ही नहीं, मतलब ज़ीरो जे कैप मिलेगा। और ये तीन के प्लस है, चार तीन सात के प्लस हो गया, और माइनस बारह के तो सात पाँच बारह मतलब माइनस पाँच के प्राप्त हो रहा है, अर्थात आपको प्राप्त हो रहा है तीन आई कैप माइनस पाँच जे कैप। ये तो हो गया A plus B plus C. अब सदिश दे रखा है ए क्रॉस बी, तो ए और बी को क्रॉस ले लीजिए, ए और बी का क्रॉस निकालेंगे, कुछ ना कुछ प्राप्त आएगा आंसर, कुछ ना कुछ आंसर यहाँ आएगा। A cross B sine theta कुछ ना कुछ आएगा, ए क्रॉस बी मॉड लेके करना है सारणिक वाला, ठीक है। और इसके बाद कोण निकालना है, तो ए और बी के बीच में जब आपको कोण निकालना है तो आप जानते हैं कोण के लिए क्या करना है, डॉट ले लेंगे, इसका और इसका डॉट ले लेंगे। लास्ट में आपको करना है, लास्ट स्टेप क्या करना है, लास्ट स्टेप क्या करना है आपको, A plus B plus C, ठीक है, का डॉट ले लेंगे आप, किसके साथ बेटा, ए क्रॉस बी, जो भी आएगा, जो भी इसका आंसर आएगा इसके साथ, तो जब लेंगे तो ये निकल के आएगा ये प्लस ये, इसको अगर मैं x बोलूं और इसको अगर मैं y बोलूं तो आप जानते हैं क्या प्राप्त होता है, एक्स वाई कॉस थीटा। तो यहां से फिर थीटा बराबर आप निकालेंगे तो यह आ जाएगा कॉस इनवर्स, कॉस इनवर्स, ठीक है, और एक्स वाई, ठीक है, x dot y divide by x y, तो ये आपको प्राप्त होता है। और एक्स और वाई का मतलब आप समझ रहे हैं ना ये, तो इसका मान, इसका मान निकाल करके रखेंगे, आंसर है। आपके लिए होमवर्क है प्रैक्टिस के लिए, this is the homework, homework करेंगे आप, और हम फिजिक्स के लेक्चर स्टार्ट करेंगे जल्द ही, नेक्स्ट लेक्चर से हम फिजिक्स का लेक्चर ही स्टार्ट करेंगे, और प्रॉपर जो चैप्टर स्टार्ट होगा वो होगा आपका, अ, पहला चैप्टर ट्वेल्थ का, जो कि है वैद्युत आवेश एवं क्षेत्र। तो वैद्युत आवेश एवं क्षेत्र नेक्स्ट चैप्टर जो स्टार्ट करूँगा मैं वही होगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा और आप प्रैक्टिस करेंगे। ये सारे क्वेश्चन कर लीजिएगा, आप क्वेश्चन देख लीजिएगा, वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन लिख लीजिएगा, आपको दिख जाएगा सारे क्वेश्चन। मैं थोड़ा सा टाइम दे रहा हूँ, फ्रेम से हट गया हूँ ताकि आपको क्वेश्चन दिख जाए, ठीक है, इतने में तो हो जाएगा। तो इसको कर लेना है, प्रैक्टिस ज़रूर करनी है, बिना प्रैक्टिस के नहीं आएगा, कुछ नहीं आएगा। और जितना मैंने फिजिक्स में मैथ इस्तेमाल करनी है वो मैंने पहले ही पढ़ा दिया आपको, ताकि आपको मैथ में दिक्कत ना आए। मैं उम्मीद करता हूँ आपकी मैथ वाली जो प्रॉब्लम है फिजिक्स में वो दूर हो गई होगी या दूर हो रही होगी, और प्रैक्टिस करते करते दूर हो जाएगी, पढ़ते पढ़ते सीखते सीखते। तो ध्यान रखिएगा। और इन लेक्चर्स को, ये लेक्चर ऐसा नहीं है कि एक बार देख लिया तो आपको सब आ गया, दो बार देख लीजिए, तीन बार देख लीजिए, दो महीने बाद फिर जरूरत पड़ी तो फिर देखिए, चार महीने बाद फिर जरूरत है तो फिर देखिए, लेकिन प्रैक्टिस करते रहिए, भूलना नहीं है, प्रैक्टिस करना है। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, ऐसे ही पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए। तब तक के लिए बाय बाय।